Hello viewers, KB Thind class में एक बार फिर आप सबका स्वागत है। बहुत सारे व्यूअर्स ने मुझसे रिक्वेस्ट की थी कि मैम यूजीसी नेट की तैयारी करा दीजिए, इसलिए मैं आज उसका इंट्रोडक्शन लेके आई हूँ और बहुत जल्दी इससे रिलेटेड क्लासेस भी शुरू होंगी। यूजीसी नेट के एग्जाम साल में दो बार होते हैं, यानी जून में और दिसंबर में। तो जो दिसंबर 2020 में एग्जाम होने वाला था वो कोविड नाइन्टीन के कारण पोस्टपोन हो गया था, जिसे जून 2021 के साथ कराने का फैसला लिया गया था। लेकिन जून 2021 में जो एग्जाम होने थे वो भी किसी वजह से डिलेट हो गए। तो अब दिसंबर 2020 और जून 2021 ये दोनों ही एग्जामिनेशन एक साथ 6 अक्टूबर 2021 से होंगे, यानी डेट आ गई है एग्जामिनेशन की, 6 अक्टूबर 2021 से ये स्टार्ट होंगे। ज़्यादातर लोगों ने इसमें ऑलरेडी फॉर्म भर दिया होगा क्योंकि इसकी क्योंकि एग्जाम डेट बहुत पहले आ गई थी, इसके फॉर्म बहुत पहले आ गए थे। लेकिन वो कैंडिडेट्स जिन्होंने अभी तक इसके फॉर्म नहीं भरे हैं और वो इस एग्ज़ाम में अपीयर होना चाहते हैं, उनके लिए भी एक मौका है। उनके लिए आवेदन की तिथि जो है वो 5 सितंबर 2021 तक है, यानी 5 सितंबर 2021 तक आप फॉर्म भर सकते हैं। फीस भरने की लास्ट डेट जो है वो 6 सितंबर 2021 है। और अगर आपके फॉर्म में कोई गलती हो गई है, आप उसको करेक्ट करना चाहते हैं, तो करेक्शन डेट जो है 7 सितंबर 2021 से 12 सितंबर 2021 तक है, यानी इस दौरान आप करेक्शन करवा सकते हैं। फॉर्म जो है वो ऑनलाइन ही भरना है आपको। एग्जाम डेट जो है वो 6 अक्टूबर 2021 से 12 अक्टूबर 2021 में होगी। अब मनोविज्ञान का जिस दिन भी हो। एग्जाम का पैटर्न क्या है? एग्जामिनेशन सीबीटी पैटर्न पे होंगे, यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, यानी आपको कंप्यूटर पर ही उसका एग्जाम देना होगा। एग्जाम किस टाइप का होगा? एग्जामिनेशन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आएंगे, यानी बहुविकल्पी प्रश्न आएंगे, प्रश्न होंगे, उनके चार विकल्प होंगे, एक विकल्प सही होगा और आप उसको उसका उत्तर कंप्यूटर पर देना होगा। एग्जाम की ड्यूरेशन यानी समय अवधि तीन घंटे की होगी, यानी तीन घंटे का आपका एग्जाम होगा। एनटीए की जो वेबसाइट है उसका एड्रेस भी यहाँ पर मैंने आपको अवेलेबल करा दिया है, आप इस ज़्यादा जानकारी के लिए इस वेबसाइट पर लॉग ऑन करके देख सकते हैं। अब हम बात करते हैं एलिजिबिलिटी क्या होगी। इसके पहले कि हम पेपर की बात करें, हम एलिजिबिलिटी देख लेते हैं कि एलिजिबिलिटी क्या होगी। एलिजिबिलिटी जो है इसके लिए मास्टर्स होना चाहिए, यानी आप एमए, एमएससी या एमकॉम आपको क्लियर होना चाहिए। जनरल जो है उनके लिए 55% मार्क्स के साथ मास्टर्स होना चाहिए और अगर आप रिजर्व सीट से आते हैं तो 50% मार्क्स के साथ आपको मास्टर्स होना चाहिए। यही एलिजिबिलिटी इस फॉर्म को भरने के लिए है। अब हम पेपर की बात कर लेते हैं तो इसमें दो पेपर होते हैं। फर्स्ट पेपर जो है टीचिंग एंड रिसर्च एप्टीट्यूड, ये एक जनरल पेपर होता है, यानी आपने कोई भी सब्जेक्ट लिया हो ये पेपर आपको देना ही होगा। इसमें 10 अलग अलग यूनिट्स होती हैं, जिसमें से हर यूनिट से पांच क्वेश्चंस आते हैं, यानी कुल 50 क्वेश्चंस, 50 प्रश्न आते हैं।
ये क्वेश्चंस जो होते हैं reasoning, comprehension, divergent thinking, general awareness, इनसे रिलेटेड होते हैं। तो ये जो टेन यूनिट्स होती हैं, हर यूनिट से पांच क्वेश्चन आते हैं, कुल फिफ्टी क्वेश्चंस होते हैं और प्रत्येक प्रश्न जो है वो दो अंक का होता है। इस तरह से सौ अंकों का पूरा पेपर होता है, यानी फर्स्ट पेपर जो है वो सौ अंकों का होता है। यहाँ हम इसकी बहुत ज़्यादा डिटेल चर्चा नहीं कर रहे हैं क्योंकि मैं आपको मनोविज्ञान पढ़ाऊंगी, इसलिए इसकी बहुत ज़्यादा डिटेल बताने की ज़रूरत नहीं है। इससे रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस आपको मिल जाएंगे अदर चैनल्स पे, जिनसे आप इसको पढ़ सकते हैं। अब हम बात करते हैं सेकंड पेपर की। ये जो सेकंड पेपर होता है ये सब्जेक्ट बेस्ड पेपर होता है, यानी जो भी विषय आपने चुना है उस विषय पर आधारित ये प्रश्न पत्र होता है। यहाँ मैं बता दूं कि कुछ लोगों की क्वेरी ये होती है कि हम किस विषय से नेट का एग्ज़ाम दे सकते हैं। नेट का एग्ज़ाम आप उसी विषय से दे सकते हैं जिसमें आप मास्टर्स हैं, जिसमें आपने M A, M S C या एम कॉम की डिग्री हासिल की है, उसी सब्जेक्ट से आप इस पेपर को दे सकते हैं। कुल सौ प्रश्न आते हैं सेकंड पेपर में और हर प्रश्न दो अंक का होता है। इस वजह से कुल प्राप्तांक आपके हो जाते हैं दो सौ, यानी दो सौ नंबर का पेपर होता है। इस तरह से पूरा एग्जाम आपका तीन सौ नंबर का हो गया। सौ नंबर के आपका फर्स्ट पेपर और दो सौ नंबर का सेकंड पेपर। तो इस तरह से तीन सौ नंबर्स का पेपर हो जाता है और क्वेश्चंस आते हैं आपके कुल डेढ़ सौ प्रश्न। फर्स्ट पेपर में पचास क्वेश्चन और सौ क्वेश्चन सेकंड पेपर में होंगे। इस तरह से कुल डेढ़ सौ क्वेश्चंस होते हैं और इनको करने के लिए आपको तीन घंटे का समय मिलता है। यहाँ मैं एक आपको विशेष बात ये बता दूं कि निगेटिव मार्किंग नहीं है, यानी अगर आपका कोई क्वेश्चन गलत हो जाता है तो उसके लिए आपके मार्क्स काटे नहीं जाएंगे। दोनों पेपर के बीच में कोई भी ब्रेक नहीं मिलेगा, यानी कि आपको दोनों पेपर कॉन्टिन्यूअस, आप एक पेपर कर लेंगे और तुरंत बाद आपको दूसरा पेपर स्टार्ट करना होगा। तीन घंटे में आपको कुल दोनों पेपर करने हैं, इसमें आपको दोनों पेपर्स के बीच में कोई भी ब्रेक नहीं मिलेगा। इतनी जानकारी के बाद यहाँ मैं आपको ये बता दूं कि चूंकि इसके फॉर्म बहुत पहले आ गए थे और ज़्यादातर लोगों ने इसमें फॉर्म भर चुके हैं, तो एग्जामिनेशन की तैयारी भी कर चुके होंगे, क्योंकि एग्जामिनेशन पहले आपके I think मई में होने थे, उस हिसाब से मई या जून में होने थे, उस हिसाब से आपकी तैयारी हो चुकी होगी। तो यहाँ मैं आपकी केवल रिवीजन कराऊंगी, यानी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस केवल कराऊंगी। मैं चैप्टर वाइज थ्योरी समझाते हुए वीडियो नहीं होंगे, आपको केवल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस जो हैं वो समझाऊंगी और कराऊंगी। अब हम बात कर लेते हैं सिलेबस की। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पेपर कोड है जीरो फोर, यानी मनोविज्ञान का पेपर कोड है जीरो फोर। काफी लेंदी कोर्स है इसका। एमए की जो आपकी किताबें हैं उनको अगर आपने डीप तरीके से, अच्छी तरीके से, गहराई से पढ़ा होगा तो आप आसानी से इसको क्लियर कर पाएंगे। इसमें दस अलग-अलग यूनिट्स हैं, दस यूनिट्स में बांटा गया है इस पूरे प्रश्न पत्र को और हर यूनिट से क्वेश्चंस आते हैं। मनोविज्ञान के पाठ्यक्रम यानी कि सिलेबस में कुल दस यूनिट्स हैं और हर यूनिट से कम से कम 10 प्रश्न पूछे जाते हैं। इस तरह से हर यूनिट से 10 क्वेश्चन, इस हिसाब से आपके 100 क्वेश्चंस हो जाते हैं हर यूनिट के हिसाब से। सिलेबस को आप लोग देख लीजिएगा, वैसे तो आप लोग के पास सिलेबस होगा, लेकिन जो भी कैंडिडेट्स अभी नया फॉर्म भर रहे हैं या भरा है जिन्होंने, उनके लिए मैंने सिलेबस अवेलेबल करा दिया है। ये सिलेबस आपका अंग्रेजी और हिंदी दोनों में ही यहाँ पर प्रोवाइड करा दिया है। मुझे उम्मीद है आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा कि क्या प्रोसेस है और क्या सिलेबस है। सिलेबस का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आप देख सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। बहुत जल्दी एमसीक्यू स्टार्ट होंगे, तो जुड़े रहिएगा मेरे चैनल के साथ। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, ताकि जैसे ही कोई नया वीडियो आए आपको उसका नोटिफिकेशन मिल सके। मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद।